हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 17 जून 2019 और यह हमारी 178वीं क्लास है। 12 इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। हाल ही में कौन सा प्रदेश महिला बटालियन पुलिस को वीकली ऑफ देगा? तो इसका सही ऑप्शन है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश ऐसा राज्य बन गया है जो हाल ही में महिला बटालियन की स्थापना करेगा और उसे वीकली ऑफ भी दिया जाएगा। दोस्तों हाल ही में आंध्र प्रदेश के गृह मंत्री मोकातोती सुकारिता ने हाल ही में यह बयान दिया है। दोस्तों साथ ही कहा है कि पुलिस में शिकायत के लिए लोगों को टोल फ्री नंबर भी दिया जाएगा। दोस्तों अब बात आई है आंध्र प्रदेश की, तो आपको मैप में आंध्र प्रदेश के बारे में बता दें। मैप में ये जगह आंध्र प्रदेश को दर्शाती है। आंध्र प्रदेश की स्थापना 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। गवर्नर है ई एस एल नरसिम्हा। दोस्तों आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ये गलत है, यहाँ पर आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगमोहन रेड्डी और आंध्र प्रदेश की राजधानी है हैदराबाद। तो इतना आपको आंध्र प्रदेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में अपने तरह का तीसरा और सबसे बड़ा लाइट और साउंड शो का प्रदर्शन कहां किया जाएगा? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ओमकारेश्वर। ओमकारेश्वर में इस सबसे बड़े लाइट और साउंड शो का प्रदर्शन किया जाएगा। दोस्तों आपको बता दें लाइट और साउंड शो के साथ वाटर स्क्रीन पर पौराणिक कथाएं का प्रदर्शन भी इसमें किया जाएगा। मध्य प्रदेश पर्यटन विभाग द्वारा हाल ही में यह प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। दोस्तों इस प्रोजेक्ट की लागत 3 करोड़ रुपए है। आपको बता दें यह आयोजन श्रद्धालुओं से महज 30 मीटर की दूरी पर नर्मदा नदी के बीचों बीच थ्री डी में होगा। दोस्तों आपको बता दें ओमकारेश्वर में देश का तीसरा स्थान होगा जहां इतने बड़े स्तर पर इस लाइट और साउंड शो का प्रदर्शन किया जा रहा है। तो इतना आपको ओमकारेश्वर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपने पहले वर्ल्ड कप डेब्यू मैच में किस भारतीय ने पहली गेंद पर विकेट लिया है? तो इसका सही ऑप्शन है विजय शंकर। दोस्तों विजय शंकर एकमात्र और पहले ऐसे भारतीय हैं जिन्होंने वर्ल्ड कप में डेब्यू के दौरान पहली गेंद पर विकेट लिया है। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हाल ही में भारत और पाकिस्तान का मैच हुआ था जिसमें विजय शंकर ने पहली ही गेंद पर विकेट लिया है। दोस्तों, ऐसा करने वाले ये भारत के पहले खिलाड़ी बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने सबसे तेज 11000 रन बनाए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है विराट कोहली। हाल ही में विराट कोहली ने सबसे तेज 11000 रन बनाए हैं। दोस्तों, आपको बता दें, ऐसा करने वाले ये दुनिया के पहले खिलाड़ी बन चुके हैं। इससे पहले इन्होंने 10,000 और 9,000 रन भी सबसे तेजी से बनाए थे। दोस्तों, आपको बता दें, विराट कोहली ने 11,000 रन मात्र 222 पारियों में बनाए हैं। इससे पहले बात आती है सचिन तेंदुलकर की, जिन्होंने 276 पारियों में कुल 11,000 रन बनाए थे, लेकिन अब नाम आ गया है विराट कोहली का पहले स्थान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नमस्ते थाईलैंड फिल्म फेस्टिवल का समापन हाल ही में कहां हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों नई दिल्ली। हाल ही में दिल्ली में नमस्ते थाईलैंड फिल्म फेस्टिवल का समापन किया गया है। दोस्तों, आपको बता दें, हाल ही में 15 और 16 जून को नमस्ते थाईलैंड फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया था। इस फिल्म फेस्टिवल का यह तीसरा संस्करण था। दोस्तों, आपको एक और बता दें, यह एक वार्षिक उत्सव है। इसका उद्देश्य थाईलैंड की संस्कृति, विविधता और विशिष्टता को रेखांकित करना है। इसके द्वारा भारत और थाईलैंड के बीच की दूरी को बांटने में भी प्रयास किए जाएंगे। तो आपको इतना जरूर याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है दिल्ली की, तो आप मैप में दिल्ली के बारे में बता दें। मैप में ये जगह दिल्ली को दर्शाती है। दिल्ली के गवर्नर है अनिल बैजल और मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। दोस्तों, भारत की राजधानी दिल्ली 1911 में बनाई गई थी। दोस्तों, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत की राजधानी दिल्ली को 1911 में घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन फेमिना मिस इंडिया 2019 बनी है? तो इसका सही ऑप्शन है सुमन रावी। हाल ही में सुमन रावी फेमिना मिस इंडिया 2019 बनी है। दोस्तों, ये राजस्थान की रहने वाली हैं। इन्होंने मिस वर्ल्ड 2019 में भी बैंकॉक में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। दोस्तों, फेमिना मिस इंडिया 2019 का आयोजन मुंबई में किया गया है। इसके अलावा दोस्तों कुछ और अवार्ड भी दिए गए हैं, उनके बारे में भी आपको बता दें तो छत्तीसगढ़ की शिवानी जाधव को फेमिना मिस ग्रैंड इंडिया 2019 का खिताब दिया गया है और बिहार की श्रेया शंकर को मिस इंडिया यूनाइटेड कॉन्टिनेंट्स 2019 का खिताब दिया गया है। तो इतना आपको इस फेमिना मिस इंडिया 2019 के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कबरा की गुफाएं किस जिले में स्थित हैं? तो इसका सही ऑप्शन है राजगढ़। राजगढ़ जिले में कबरा की गुफाएं मौजूद हैं। दोस्तों स्क्रीन पर आपको कुछ और जिले दिख रहे होंगे, उनके बारे में भी बता दें तो सीहोर जिलों में सारो मारो की गुफाएं मौजूद हैं। होशंगाबाद जिले में आदमगढ़ की गुफाएं मौजूद हैं। वहीं सिंगरौली जिले की बात करें तो मारा की गुफाएं सिंगरौली जिले में मौजूद हैं। दोस्तों अब बात आई है राजगढ़ जिले की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट राजगढ़ के बारे में बता दें। मालवा पठार के उत्तरी भाग में स्थित है राजगढ़। भोपाल संभाग का एक जिला है राजगढ़। मानव विकास सूचकांक प्रकाशित करने वाला प्रथम जिला है madhya pradesh में राजगढ़ और इसने यह सूचकांक उन्नीस सौ पंचानवे में दिखाया था। दोस्तों ब्यावरा में चतुर्भुज मंदिर स्थित है। रघुनाथ जी मंदिर जो 400 वर्ष पुराना है, यह राजगढ़ जिले में ही स्थित है। कोटरा पशुपतिनाथ का प्राचीन मंदिर यहीं पर स्थित है। नरसिंहगढ़ किला और दोस्तों चिड़ी खो जो मालवा का कश्मीर कहा जाता है, यह वन्यजीव अभ्यारण्य भी राजगढ़ जिले में ही स्थित है। गिन्नौरगढ़ में किला है जिसे तोतों की भरमार का किला भी कहा जाता है। तो दोस्तों इतना आपको राजगढ़ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, madhya pradesh का पहला पर्यावरण न्यायालय कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल जिले में madhya pradesh का पहला पर्यावरण न्यायालय स्थापित किया गया है। दोस्तों अब बात आई है भोपाल की, तो कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको भोपाल के बारे में बता दें। झीलों के शहर के नाम से जाना जाता है भोपाल। madhya pradesh की राजधानी भोपाल 1956 में बनी थी। दोस्तों madhya pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व आठ सौ चौवन भोपाल में ही स्थित है। द्वितीय आकाशवाणी केंद्र की स्थापना और भारत भवन जिसे 1982 में बनाया गया था, यह भोपाल में ही स्थित है। देश का दूसरा मास्टर कंट्रोल फैकल्टी भी भोपाल में ही स्थित है। भारत का पहला आपदा प्रबंधन केंद्र और देश का पहला मॉडल ब्लड बैंक भोपाल जिले में ही स्थित है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना भी भोपाल में ही की गई है। ताजुल मस्जिद जो देश की सबसे बड़ी मस्जिद है, यह भोपाल में ही स्थित है। दोस्तों आपको एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, वन विहार नेशनल पार्क भी यहीं पर स्थित है। 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को भोपाल में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण भोपाल में हजारों मौतें हो गई थीं। तो दोस्तों इतना आपको भोपाल जिले के बारे में जरूर याद रखना है। एक ना एक क्वेश्चन भोपाल से पूछा जा सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है नौरादेही अभ्यारण्य। नौरादेही अभ्यारण्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। दोस्तों, इस क्वेश्चन के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जरूर याद रखना है। यह मध्य प्रदेश के सागर जिले में स्थित है और इसका जो क्षेत्रफल है वह है एक हजार एक सौ चौरानवे स्क्वायर किलोमीटर। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको याद रखना है। दोस्तों, स्क्रीन पर आपको कुछ और अभ्यारण्य नजर आ रहे होंगे, इनके बारे में भी बता दें तो केन घड़ियाल अभ्यारण्य यह छतरपुर और पन्ना जिले में स्थित है और इसका जो क्षेत्रफल है वह 45 वर्ग किलोमीटर है। गांधी सागर अभ्यारण्य, दोस्तों यह अभ्यारण्य मंदसौर जिले में स्थित है और इसका जो क्षेत्रफल है वह तीन सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर है। वहीं बात करें पचमढ़ी अभ्यारण्य की तो दोस्तों यह होशंगाबाद जिले में स्थित है और इसका जो क्षेत्रफल है वह 415 वर्ग किलोमीटर है। तो आपको इन चारों अभ्यारण्यों के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रदेश में दुग्ध उत्पादन विकास परियोजना को किस ऑपरेशन के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है फ्लड ऑपरेशन। दुग्ध उत्पादन विकास परियोजना को फ्लड ऑपरेशन के नाम से जाना जाता है। दोस्तों आपको ज्ञानदूत ऑपरेशन के बारे में बता दें, दोस्तों इस परियोजना को स्टॉकहोम चैलेंज पुरस्कार भी प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुटखे का प्रतिबंध करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है हमारा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश गुटखे का प्रतिबंध करने वाला देश का पहला राज्य है। दोस्तों हालाँकि मध्य प्रदेश में अभी भी गुटखे पर पूर्णतः प्रतिबंध नहीं है, लेकिन फिर भी गुटखे पर प्रतिबंध लगाने वाला देश का पहला राज्य है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह है जिंदगी सीरियल के लेखक कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है शरद जोशी। शरद जोशी यह है जिंदगी के लेखक हैं। दोस्तों आपको स्क्रीन पर कुछ और जो नाम दिख रहे होंगे उनके बारे में भी बता दें। दोस्तों दुष्यंत कुमार एक लेखक भी हैं। कैलाश सत्यार्थी ऐसे व्यक्ति हैं मध्य प्रदेश के जो जिन्होंने पहली बार नोबेल पुरस्कार जीता है। अरुण सुब्रमण्यम दोस्तों यह भोपाल ट्रेजेडी के लेखक हैं। तो आपको इन चारों के बारे में इतना जरूर याद रखना है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था कौन सा मेला छतरपुर जिले में लगाया जाता है? तो उसका सही ऑप्शन है जल विहारी का मेला। जल विहारी का मेला छतरपुर जिले में लगाया जाता है। दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ the day की। तो आज का क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में सड़कों का सर्वाधिक घनत्व किस जिले में है? दोस्तों इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर का इंतजार करेंगे।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों पर्यावरण को देखते हुए आप कम से कम हफ्ते में एक पेड़ अवश्य लगाएं और उसकी देखरेख करें। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, have a nice day.